उत्तराखंड के हरिद्वार लक्सर क्षेत्र स्थित बहादुरपुर गाँव के अशोक सैनी हत्याकांड के मामले ने एक बार फिर से तूल पकड़ लिया है, जिसमें सैनी समाज के लोगों ने लक्सर लोको बाजार चौकी इंचार्ज अंशुल अग्रवाल व लक्सर कोतवाली प्रभारी राजीव रौथाड़ पर हत्याकांड के मामले में लीपापोती करने का गंभीर आरोप लगाया है, जिसके चलते सैनी समाज के लोगों ने कहा कि लक्सर पुलिस ने अशोक सैनी हत्याकांड मामले में लीपापोती व लापरवाही की थी, जिसमें उन्होंने लक्सर कोतवाली प्रभारी राजीव रौथाड़ व लोको बाजार चौकी इंचार्ज को सस्पेंड किए जाने की मांग की है। वहीं भाजपा नेता कुशलपाल सैनी ने कहा कि जब तक लोको बाजार इंचार्ज चौकी अंशुल अग्रवाल व लक्सर कोतवाली प्रभारी राजीव रौथाड़ यहां पर हैं, तब तक हमें न्याय मिलने की कोई भी उम्मीद नहीं है। आपको बता दें कि सैनी समाज संगठन के सैकड़ों लोग बहादुरपुर गाँव के पास हाईवे पर एक निजी आवास पर इकट्ठा हुए। इस दौरान उन्होंने प्रशासन को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर दो दिन के अंदर पुलिस अशोक हत्याकांड के पाँचों आरोपियों को गिरफ्तार नहीं कर पाई तो सैनी समाज तीन दिन तक लक्सर में महापंचायत करेगा।
जैसा कि आपको अवगत है कि विगत कुछ दिनों पहले हमारे समाज के अशोक सैनी की एक निर्मम हत्या कर दी गई थी। उसको लेकर हमारे समाज के जो युवा है और बुजुर्ग है यहाँ पर इकट्ठा हुए थे, लेकिन प्रशासन की कार्यवाही से ये लोग संतुष्ट नहीं है। आज प्रशासन की ओर से हमें दो दिन का अल्टीमेटम दिया गया है। अगर दो दिन के अंदर प्रशासन की ओर से कोई भी कार्रवाई नहीं होती तो उसके बाद पूरा सैनी समाज और सर्व समाज की, मैं ये कहूँगा कि सर्व समाज महापंचायत करने के लिए बाध्य होगा और ये हमारा उनको चेतावनी नहीं, हम करके दिखाएंगे। ये पार्टी से संबंधित बातचीत हुई है, माननीय सांसद जी से बातचीत हुई है, लेकिन सभी को प्रशासन के द्वारा बरगलाया जा रहा है कि दो लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है, माननीय सांसद जी दे रहा है। इसके लिए पूरा युवा वर्ग और पूरा सैनिक समाज उसके अंदर रोष पैदा होता जा रहा है और ये रोष कहीं ऐसा ना हो कि महापंचायत के रूप में लक्सर में दिखे।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।